Hello guys, welcome on my YouTube channel. If you are new on my channel, subscribe channel for BSc nursing and paramedical update. In this video we are know about the fees structure of uh, paramedicals Atal Bihari Vajpayee Medical University, mainly government college. Government college के फीस स्ट्रक्चर के बारे में जानेंगे। प्राइवेट कॉलेज के फीस स्ट्रक्चर के बारे में आपसे कुछ कहना चाहते हैं। जो प्राइवेट कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर है, अप्रॉक्स सत्तर हज़ार रुपया फीस है सब कॉलेज में। सत्तर हज़ार, पैंसठ हज़ार, सत्तर हज़ार आप मान के चलिए, सत्तर हज़ार प्लस फीस है। सत्तर से पचासी के बीच में सब में फीस है। आपको ये जानना पड़ेगा, जितने भी बैचलर के कोर्स होते हैं, चाहे वो पैरामेडिकल्स का कोर्स हो, चाहे वो बीएससी नर्सिंग हो, अगर बैचलर्स है तो अप्रॉक्स फीस एक लाख रुपए लगेगी। अगर आप बीएससी नर्सिंग कर रहे हैं तब भी आपकी फ़ीस वही लगती है, अस्सी हज़ार पचासी हज़ार लगती है। पैरामेडिकल्स के कोर्स कर रहे हैं, चाहे जो भी कोर्स कर रहे हैं, कोर्स की डिमांड है या नहीं है ये डिपेंड नहीं करता है, आप पे डिपेंड करता है आपके किस कोर्स में इंटरेस्ट है, कौन सा कोर्स आप करना चाहते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। सारे कोर्स अच्छे होते हैं, हर कोर्स में जितने भी आप देखेंगे काफ़ी अच्छे लोग हैं जो बहुत अच्छा करते हैं, क्योंकि अगर वो कोर्स बना हुआ है तो वो कोर्स सिर्फ उसी लिए पार्टिकुलर बना हुआ है, नहीं तो वो कोर्स जो है किसी और सब्जेक्ट में, किसी और कोर्स में इंक्लूड कर दिया जाता, वो दो चार सब्जेक्ट पढ़ा दिए जाते तो वो भी जो मान लीजिए वो कोर्स है बीएमएलटी और बीआरआईटी कोई बंदा कर रहा है, बीएमएलटी क्यों चल रहा है? क्योंकि बीएमएलटी वही कर सकता है जो बीएमएलटी करना चाहता है, वो बीएमएलटी करके जो है वो बीएमएलटी में अच्छा कर सकता है। और बीएमएलटी हर कोई भी नहीं कर सकता, बीपीटी हर कोई नहीं कर सकता, क्योंकि वो चीज़ें उसमें पढ़ाई जाती हैं, सारे सिलेबस होते हैं, एक प्रोटोकॉल होता है। तो सारे कोर्स अच्छे होते हैं, कोई कोर्स ख़राब वगैरह नहीं होता। सारे कोर्स में आप बहुत अच्छा कर सकते हैं अगर आपके अंदर थोड़ा सा मोटिवेशन है या उस कोर्स के बारे में आप जो है करना चाहते हैं, आपके अंदर भी होना चाहिए करने की काबिलियत। तो फीस स्ट्रक्चर के बारे में मेनली हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जो स्टूडेंट पूछ रहे हैं ये कोर्स कैसा है कैसा नहीं है, तो आपको इंटरेस्ट जिस कोर्स के बारे में है उसी कोर्स के बारे में आप करेंगे तो उसमें बहुत अच्छा कर जाएंगे। देखेंगे हर कोर्स में आप जब लिस्ट निकालना प्रयास करेंगे, जो गवर्नमेंट कॉलेज है वहाँ जाने का प्रयास करेंगे तो वहाँ देखेंगे सब गवर्नमेंट टीचर होते हैं, बहुत अच्छे अच्छे यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी जगह से पढ़ के आए होते हैं जो गवर्नमेंट टीचर होते हैं। और फॉरेन से भी कुछ टीचर होते हैं जो इंडिया से पढ़ के आए होते हैं गवर्नमेंट कॉलेज में, फॉरेन में जाते हैं फिर वहाँ से भी पढ़ के आते हैं। Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science Raebareli road पे है, लखनऊ में है, एस जी पी जी आई नाम से ये कॉलेज है। पेज नंबर इसके हम जाते हैं थर्टीन पे, जहाँ पे फीस स्ट्रक्चर बताया गया है। फीस स्ट्रक्चर SGPGI की थोड़ी ज़्यादा है, हमने ऑलरेडी आपको बता के रखा है। बीएससी नर्सिंग की भी इतनी फीस अप्रॉक्स है। तो फीस स्ट्रक्चर SGPGI की थोड़ा सा ज़्यादा है, इसमें आपको हॉस्टल फैकल्टी वगैरह सारी चीज़ें मिलेंगी। आप यहाँ पे देखिए फर्स्ट ईयर की फ़ीस जो है उसको आइए हम देखते हैं। फर्स्ट ईयर की आपकी जो यहाँ पे फ़ीस लगेगी वो लगेगी छियालीस हज़ार दो सौ पचास, तीस हज़ार पाँच सौ पचास। आप दो इंस्टॉलमेंट में फ़ीस जमा कर सकते हैं SGPGI में। ये अच्छी सुविधा SGPGI की है कि आप दो इंस्टॉलमेंट में फ़ीस को जमा कर सकते हैं। टोटल अगर छियालीस हज़ार दो सौ पचास और तीस हज़ार पाँच सौ पचास को अगर हम ऐड करते हैं तो छिहत्तर हज़ार आठ सौ, seventy six thousand eight hundred आपकी फ़ीस लगेगी फर्स्ट ईयर की SGPGI में।
यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा, यहाँ पे ये जो लिखे हुए हैं एग्जामिनेशन फ़ीस, ये एग्जामिनेशन फ़ीस जो पच्चीस रुपये लिखे हुए हैं ये हो जाएगी दस हज़ार रुपये, क्योंकि अटल बिहारी की फ़ीस दस हज़ार रुपये है और सेमेस्टर वाइज हो जाएगा सेशन, सेशन हो जाएगा सेमेस्टर वाइज। तो यहाँ पे जो एग्जामिनेशन फ़ीस आपको पच्चीस रुपये दिख रही है, पच्चीस रुपये जाएगा हट। तो यहाँ पे फ़ीस स्ट्रक्चर और बढ़ जाएगा, छिहत्तर हज़ार आठ सौ के जो है अलावा थोड़ा सा फ़ीस स्ट्रक्चर आपको बढ़ा हुआ दिखेगा। बाकी कॉलेज में हो सकता है इधर उधर थोड़ा सा, लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज में कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं लगती। यही अच्छी सुविधा है कि गवर्नमेंट कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेज में बीच में जो फीस वगैरह मांगते रहते हैं थोड़ा थोड़ा, कहीं ये फ़ीस कहीं वो फीस, ये प्राइवेट कॉलेज में बिल्कुल फ़ीस नहीं लगती। अगर एग्जामिनेशन फ़ीस आठ हज़ार रुपये तो आठ हज़ार रुपये लगेगी, दस हज़ार रुपये दस हज़ार रुपये लगेगी, इसके अतिरिक्त कोई फ़ीस नहीं लगती है। तो फीस स्ट्रक्चर है एस जी पी जी आई के जो बी एस सी कोर्सेज हैं, बी एस सी पैरामेडिकल्स के जो कोर्सेज हैं उसका फ़ीस स्ट्रक्चर है। ये फर्स्ट ईयर की फ़ीस है, फिर ये सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास और तीस हज़ार पाँच सौ पचास। यहाँ पे आप देखिए सेकेंड ईयर की फ़ीस जो है ये कम हो जा रही है। जो सेकेंड ईयर की फ़ीस है वही थर्ड ईयर की होगी, वही फोर्थ ईयर की होगी। तो सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में आपकी जो फीस लगेगी वो सत्तावन हज़ार तीन सौ रुपये, मतलब fifty seven thousand three hundred only fees लगेगी जो लगेगी सेकेंड ईयर थर्ड ईयर की। आपको हमने बता रखा है एग्जामिनेशन फ़ीस अटल बिहारी की दस हज़ार रुपये है, तो दस हज़ार रुपये एग्जामिनेशन फ़ीस और सेमेस्टर वाइज अब होगा, क्योंकि अटल बिहारी वाजपेयी सेमेस्टर वाइज करवाती है। अब ईयरली एग्जाम नहीं होगा क्योंकि अटल बिहारी वाजपेयी से अगर लिंक हो गया है तो सेमेस्टर वाइज होगा। तो ये फीस स्ट्रक्चर है जो एस जी पी जी आई में बैचलर कोर्स हैं। आइए हम यू पी एम एस का देख लेते हैं। ये Uttar Pradesh university of medical science का प्रॉस्पेक्टस है, जो कि पहले सी पी नेट नाम से एग्जाम कंडक्ट करवाती, लेकिन सी पी नेट से अब नहीं, अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी से एग्जाम हो रहा है। तो आइए हम इसको देख लेते हैं फीस स्ट्रक्चर क्या है इनका। पेज नंबर हम बारह पे चलते हैं, जो इनका फीस स्ट्रक्चर दिया हुआ है। बाकी तो ये एडमिशन का प्रोसेस वगैरह है। फीस स्ट्रक्चर है वो विद हॉस्टल हम देखने का प्रयास करते हैं, क्योंकि हॉस्टल अगर आप ले रहे हैं तो आपको अड़तालीस रुपया देना पड़ेगा एक साल की फ़ीस। एस जी पी जी आई में हॉस्टल की फ़ीस एक साल की छः हज़ार रुपये है, जैसा कि आपने देखा होगा। यहाँ पे जो आपकी फ़ीस लग रही है एक साल की बैचलर्स कोर्स के लिए, वो लग रही है चौंतीस हज़ार तीन सौ रुपये। चौंतीस हज़ार तीन सौ रुपये फ़ीस लग रही है। इसमें फ़ीस इंक्लूड नहीं है एग्जामिनेशन फ़ीस। एग्जामिनेशन फ़ीस हमने ऑलरेडी आपको बताया दस हज़ार रुपये लगेगी, जो कि एस जी पी जी आई का प्रोटोकॉल है, सेमेस्टर वाइज होगा। तो चौंतीस हज़ार तीन सौ रुपये ये फ़ीस है। बाकी कासन मनी जो सबमिट करवाएगी वो अटल बिहारी वाजपेयी कितना सबमिट करवाती है, यू पी एम एस तो अब दस हज़ार कासन मनी सबमिट करवाती है, शायद पाँच हज़ार रुपये नहीं सबमिट करवाती है। तो चौंतीस हज़ार तीन सौ रुपये ये आपकी फ़ीस लगेगी। तो एस जी पी जी आई की फ़ीस अगर आप देख रहे हैं तो, लेकिन ये फर्स्ट ईयर की फ़ीस चौंतीस हज़ार तीन सौ रुपये है, बाकी सेकेंड ईयर में आपकी फ़ीस हो जाएगी उनतीस हज़ार आठ सौ रुपये हो जाएगी, उनतीस हज़ार तीन सौ रुपये सेकेंड ईयर में फ़ीस हो जाती है। तो अटल बिहारी वाजपेयी से ये दोनों कॉलेज लिंक हैं, बाकी के जी एम यू भी लिंक है। के जी एम यू की फ़ीस शायद अप्रॉक्स बहत्तर हज़ार रुपये है, विद हॉस्टल वगैरह सब उसमें इंक्लूड है, शायद खाना वाना भी इंक्लूड है, मेस वगैरह भी इंक्लूड है। बहत्तर हज़ार रुपये में जो रेडियो वहाँ पे थेरेपी कोर्स है, बहत्तर हज़ार रुपये उसका फीस है, क्योंकि ऑप्टोमेट्री एक स्टूडेंट वहाँ से कर रहा था, दोस्त है तो फ्रेंड है, तो वो बता रहा था जो है कि वहाँ से जब उसने फर्स्ट ईयर किया, उसके बाद उसने सेकंड ईयर में छोड़ के मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज उसको एम बी बी एस मिल गया वहाँ से, तो मोतीलाल उसने ले लिया, दो हज़ार शायद उसका इक्कीस बैच है। तो ये फीस स्ट्रक्चर है एस जी पी जी आई का, के जी एम यू का, इसके बाद यू पी एम एस का ये रहा। Instagram Teligram link है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद।